आज हमारा देश सरमसार हो गया आज इस गंततर दिवस पर जहां हमारा तिरंगा लहराते रहता था वहां किसी और का जंडा लहरा रहा है जो हमारे परदहान मंतरी का नारा था सौगंद हमारे मिट्टी की इस देश को नहीं जुकने दूगा लेकिन आज क्या ये किसान हैं क्या ये दंगाई हैं या फिर इन्हें हम खलिस्तानिक हैं इन किसानों का जवरा सरकार से है लेकिन यह क्या इन्हें नो तो देश को ही सरमिंदा कर दिया अब अब क्या भारतिये किसान यूनियन के नेता हिंसा की निंदा की और इसका स्रेद दि अब दिल्ली पुलिस किसानों को ऊपर आरोप लगा रही है किसानों ने सर्तों का उलंगन कर परेड निकाला इस हिंसा में कई पुलिस वाले गंभी रूप से घायल भी हो गए है हिंसा को देखते हुए इंटरनेट सेवाएं भी अस्तगित कर दी गई यहां तक कि कई जगाओ पर हाई एलड भी कर दिया गया तीन जीलो सोनी पत पलबल और जलजर में इंटरनेट सेवाएं इसे में सेवा तक बंद करनी पड़े इस दंगा को देखते हुए ग्री मंत्री ने आपात बैठक की अमिसा की अगवाई में करीब दो घंटे बैठक चले इसमें दिल्ली पुलिस कमिस्नर और आला अधिकारे भी मौजूद थे इस दंगा को देखते हुए दिल्ली में भारी सुलच्छा बलको भी तैनात किया गया यहां तक की पैरा मिलिटरी फोर्स को भी बुलाना पड़ा अब इस देश का दूरभाग देखिए कई राजनितिक पाठिया सरकार पर हमला कर रही है मम्ता दिदी ने तो मोदी जी को दोसी करा देही दिया वहीं सरब पवार ने भी सरकार पर ही उंगले उठाई इस देश को सर्मिंदा करने वाले ये किसान नहीं हो सकते